हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का SHUBHAM CLASSES के इस नए वीडियो में। मैं संजीव सर। स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम आपके इंपॉर्टेंट Derivation का एक और पार्ट आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। तो अगर कल के Derivation की बात करें तो कल के Derivation में हमने आपके चैप्टर नंबर 5 का जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ था वो पूरी तरीके से कंप्लीट कर दिया था, और उससे रिलेटेड जो आपके न्यूमेरिकल थे उसको भी हमने कुछ दो तीन न्यूमेरिकल हमने खुद यहाँ पर प्रैक्टिस कराए थे, और हमने आप लोगों से बोला भी था कि आप लोग बाकी के न्यूमेरिकल अच्छे से घर पर सॉल्व कर लीजिएगा। अगर कहीं पर कोई समस्या किसी का आई हो या कोई दिक्कत हो तो उसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर नंबर 4 की कुछ टॉपिक रह गई थी, जैसे कि वृत्ताकार कुंडली के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। तो इसको देखते हैं कि ये इसको कैसे डिफाइन किया जाएगा, ठीक है। इसमें वृत्ताकार कुंडली के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए सबसे पहली बात तो ये है, आपको एक रूल जो है जो कि है बायो सेवर्ट का नियम, ये पता होना चाहिए। बोलो, बायो सेवर्ट के नियम के, बायो सेवर्ट का जो नियम है इसी के आधार पर इसको प्रूफ किया जाएगा। और कितने बच्चे ऐसे हैं जिनको ये मालूम है? अगर मालूम है तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि बायो सेवर्ट का नियम क्या कहता है। तो बायो सेवर्ट का नियम यही कहता है कि अगर कोई हमारा, ठीक है, अल्प लंबाई यानी कि डीएल लंबाई का अगर कोई चालक तार है, डीएल लंबाई की कोई चालक तार है, तो उसके कारण आर दूरी पर उसमें अगर आई धारा प्रवाहित हो रही है तो उससे आर दूरी पर जो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता डीबी होगी वो कितनी होगी, mu naught upon four pi, ठीक है, mu naught upon four pi I D L sine theta बटे आर स्क्वायर. यही आपका फार्मूला है, ठीक है, यही बायो सेवर्ट का फार्मूला है। जहां पे साइन थीटा क्या है, जैसे मान लीजिए ये आपकी कोई चालक तार है जिसकी लंबाई कितनी है डीएल, यहां से आर दूरी पर मान लेते हैं कोई पॉइंट पी है, यहीं पे हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, ठीक है। तो जो थीटा है वो चालक तार और उस बिंदु को मिलाने वाली रेखा के बीच में जो कोण बन रहा है यहां पे, ठीक है, ये है, ठीक है, ये साइन थीटा है, ठीक बात। ये बात अगर क्लियर हो गई हो तो अब हम बढ़ते हैं वृत्ताकार कुंडली के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। तो जैसे मान लीजिए ये हमारे पास क्या है, कोई वृत्ताकार कुंडली है, ठीक है, थोड़ी सी टेढ़ी हो गई। जैसे मान लीजिए ये हमारी क्या है, कोई वृत्ताकार कुंडली है, ठीक है। अब हम देखते हैं इससे जो है आर दूरी पर, ये इसका सेंटर पॉइंट है, ठीक है, ये इसका क्या है, सेंटर पॉइंट है, और इससे जो है आर दूरी पर यहां से यहां तक, ठीक है, मान लेते हैं यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस वो कितनी है, एक्स है, और इसकी जो रेडियस है, इसकी जो त्रिज्या है वो कितनी है, वृत्ताकार कुंडली की त्रिज्या कितनी है, आर, कितनी है, आर है। यहां पे मान लेते हैं हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या करनी है, निकालनी है इस बिंदु पर। यहां हमें बतानी है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान यहां पे कितना होगा, ठीक है। इसके लिए क्या करना होगा, तो दो चीज थोड़ा सा पहले लिखते हैं कि माना आर त्रिज्या की, कैपिटल आर त्रिज्या की कोई वृत्ताकार कुंडली, कोई वृत्ताकार कुंडली जिसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है, जिसमें स्मॉल आई, ठीक है, इसके अंदर धारा कितनी प्रवाहित हो रही है, आई, ठीक है, जिसके अंदर स्मॉल आई धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है, स्मॉल आई धारा प्रवाहित हो रही है। धारा प्रवाहित होने के कारण, धारा प्रवाहित होने के कारण चुंबकीय, सॉरी, प्रवाहित होने के कारण वृत्ताकार कुंडली के, वृत्ताकार कुंडली के केंद्र से, के केंद्र से स्मॉल एक्स दूरी पर, एक्स दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करना, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र का मान। तो चुंबकीय क्षेत्र का मान होगा कितना? सबसे पहली बात तो यह है कि यहां पर, ठीक है, बायो सेवर्ट का नियम हम लगाएंगे। क्या लिखेंगे? बायो सेवर्ट के नियम के आधार पर, बायो सेवर्ट के नियम के अनुसार। अब बायो सेवर्ट का नियम क्या कहता है, उसके लिए पहले थोड़ा सा हमें फिगर में आके देखना पड़ेगा। अब हम मान लेते हैं ये हमारी क्या है, कोई वृत्ताकार कुंडली है। ये हमने इस वृत्ताकार कुंडली का एक सूक्ष्म लंबाई ले लिया कितना, डीएल। सूक्ष्म लंबाई हमने ले लिया कितना, डीएल। अब इस सूक्ष्म लंबाई डीएल के कारण, ठीक है, इस सूक्ष्म लंबाई डीएल के कारण इस बिंदु पर हमें मान लेते हैं चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। तो इस बिंदु से, यानी जो लंबाई है हमारी, जो सूक्ष्म लंबाई एल है, यहां से इस बिंदु की दूरी कितनी हो जाएगी, मान लेते हैं इस बिंदु की दूरी कितनी है, स्मॉल आर है। हम मान लेते हैं इसकी दूरी कितनी है, स्मॉल आर है, ठीक है। तो अब देखो जो कि कितना कोण बना रहा है, इसके साथ कोण बना रहा है थीटा, इसके साथ कितना कोण बना रहा है, थीटा कोण बना रहा है, ठीक है। अब वृत्ताकार कुंडली के सूक्ष्म भाग डीएल के द्वारा बिंदु P पर, ये मान लेते हैं पॉइंट P है, वृत्ताकार कुंडली के सूक्ष्म भाग, सूक्ष्म भाग डीएल के द्वारा, डीएल के, डीएल के द्वारा बिंदु पी पर, बिंदु पी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी हो जाएगी भाई? बायो-सेवर्ट के नियम के अनुसार डीएल लंबाई कितनी थी, डीएल थी, तो डीएल के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र भी मान लेते हैं अति सूक्ष्म होगा डीबी। तो अब डीबी होगा तो यहाँ पे बायो-सेवर्ट का नियम क्या कहता है, mu naught upon four pi, लंबाई कितनी, इसमें धारा कितनी प्रवाहित हो रही है आई, लंबाई डीएल, कोण कितना बन रहा है थीटा, तो साइन थीटा बटे इस पॉइंट से इस पॉइंट की दूरी कितनी है स्मॉल आर स्क्वायर, ठीक है। ये आपका हो गया समीकरण नंबर एक। अब आ जाओ यहां पे, यहां पे अगर हम देखें, ठीक है, यहां पे अगर हम बात करें इस बिंदु पर ये, ठीक है, यहां पे देखें तो यहां पे जो आपके चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी वो इस के साथ में थीटा कोण बनाएगी, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा होगी वो इसके साथ में थीटा कोण पे बनाएगी, यानी इसके बीच कोण कितना बनेगा थीटा। ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हो गई कितनी डीबी, ठीक है, ये हो गई चुंबकीय क्षेत्र की दिशा डीबी। अब इसका क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटक देखें तो इधर कितना हो जाएगा, कोण इसके साथ बन रहा है तो ये हो जाएगा डीबी कॉस थीटा, ठीक है, और इस साइड कितना जाएगा, इस साइड हो जाएगा हमारा DB sine theta, DB sine theta, ठीक है, बात समझ में आई। ये हो गया आपका समीकरण नंबर एक। अब क्या करते हैं, ठीक इसी डीएल लंबाई का एक छोटा सा और अवयव लेते हैं और उसी के ठीक नीचे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, वृत्ताकार कुंडली के, वृत्ताकार कुंडली में, ठीक है, डीएल लंबाई, डीएल लंबाई का एक सूक्ष्म अवयव, यानी कि सूक्ष्म अवयव ठीक उसी के नीचे लेते हैं, ठीक है, ठीक उसी के नीचे लेते हैं। तो इस सूक्ष्म लंबाई, इस सूक्ष्म लंबाई डीएल के कारण बिंदु पी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी हो जाएगी? अब बताओ, जब हमने लंबाई ठीक उतना ही लिया है जितना ऊपर लिया था, ऊपर कितना था डीएल, तो ये भी हमने डीएल लिया है, तो इसके कारण भी जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता आएगी वो कितनी आएगी? इसके कारण भी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी आएगी? dB equal to mu naught upon four pi, four pi, ठीक है, into I D L sine theta बटे आर स्क्वायर. ये आपका हो गया समीकरण नंबर दो, ठीक है। अब हम यहां पे देख रहे हैं, ठीक है, यहां पे आ जाओ फिगर पे, तो इसके कारण जो मिल रहा है आपका इस लंबाई के कारण, ठीक है, यहां पे इस बिंदु पर इसकी जो दिशा हो जाएगी ये इसके साथ थीटा कोण बनाते हुए इधर आ जाएगी, ठीक है, इसके साथ थीटा कोण बनाते हुए इधर आ गई, यहाँ पे कोण बना कितना थीटा, ये हो गई आपकी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा डीबी। अब इसका क्षैतिज घटक कितना हो जाएगा इधर नीचे की तरफ, इसके साथ थीटा है तो ये हो जाएगा डीबी कॉस थीटा। ये आपको पहले ही बताया गया था, अगर किसी भी चीज को हम ऊर्ध्वाधर, ठीक है, और क्षैतिज दो घटकों में वियोजित करते हैं तो जो कोण के साथ वाली साइड होती है वो कॉस थीटा में जाती है, जो अदर साइड होती है वो साइन थीटा में। तो ये इसके दो, ये ऊर्ध्वाधर, ये क्षैतिज, ठीक है, तो इधर क्या हो जाएगा, मान लेते हैं इसकी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता डीबी डैश है, तो ये डीबी डैश कॉस थीटा, और फिर इधर आपका क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा, ये डीबी की दिशा है तो इधर हो जाएगा dB dash sine theta, dB dash sine theta, ठीक है। अब क्या लिखेंगे हम, ये देखते हैं कि डीएल लंबाई का जो ऊपर हमने अवयव लिया था और डीएल लंबाई का जो नीचे अवयव लिया था, इन दोनों के कारण जो बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है उसका अगर हम परिणामी देखें तो dB cos theta, dB dash cos theta, क्योंकि ये भी लंबाई बराबर, ये भी लंबाई बराबर है, तो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र भी बराबर होगा क्योंकि डिस्टेंस भी दोनों जगह से सेम है। तो ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे, इनकी दिशा देखिए अपोजिट है, एक दूसरे को कर देंगे कैंसिल। तो बिंदु P पर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या हो जाएगी, डीबी, ठीक है, small dB equal to dB sine theta, ठीक है, डीबी साइन थीटा। बात समझ में आई? बोलो हाँ या ना, यहां तक बात समझ में आई? जल्दी बताओ, बोलो कमेंट बॉक्स में, यहां तक बात समझ में आ गई? अब यहां पे हम देख रहे हैं कुंडली के कारण, ठीक है, बिंदु P पर, बिंदु P पर परिणामी तीव्रता कितनी हो जाएगी, परिणामी परिणामी तीव्रता, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र की जो परिणामी तीव्रता है वो बी इक्वल टू कितनी बचेगी, डीबी इक्वल टू कितना हो जाएगा, डीबी साइन थीटा होगा, ठीक है। क्यों डीबी साइन थीटा होगा, बाकी सारे तो कैंसिल हो जा रहे हैं ना, बाकी क्या हो रहा है, अभी अभी आप पीछे देख ही रहे हैं, ये इससे कैंसिल हो जा रहा है, ये केवल इसी डायरेक्शन में आपका बच रहा है, तो इस डायरेक्शन में जो बच रहा है वो केवल और केवल डीबी साइन थीटा बच रहा है, इसकी वजह से, इसकी वजह से। तो अभी तो फिलहाल हम क्या कर रहे हैं, एक सूक्ष्म लंबाई डीएल के कारण ले रहे हैं, ठीक है, एक सूक्ष्म लंबाई डीएल के कारण ले रहे हैं, ठीक है। अब देखिए ये तो हो गई सूक्ष्म लंबाई डीएल के कारण, ठीक है। कुंडली के, संपूर्ण कुंडली के कारण, संपूर्ण कुंडली के कारण बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र कितना हो जाएगा, capital B equal to integration of dB, ठीक है, integration of dB, integration dB का मान कितना है, mu naught upon four pi I D L sine theta बटे आर स्क्वायर। अब यहाँ से देख रहे हैं जो चीजें कांस्टेंट है उसको हम ले लेते हैं बाहर, बाकी उसको अंदर ही रहने दो। तो देखो बहने वाली धारा कांस्टेंट, ये दूरी कांस्टेंट, साइन थीटा कांस्टेंट, केवल बैरी क्या कर रहा है, देखो ये डिस्टेंस भी कांस्टेंट, डिस्टेंस कितनी है आर है, तो ये भी कांस्टेंट हो गई है। थीटा जितना कोण बना रहा है वही कोण यहाँ भी बनेगा, थीटा ये भी कांस्टेंट है। केवल बैरी कर रही है इसकी लंबाई डीएल, क्या बैरी कर रही है, केवल लंबाई बैरी कर रही है डीएल, ठीक है। तो इंटीग्रेशन के अंदर हमारा क्या रहेगा, ओनली डीएल, बाकी सारी चीजें आ जाएगी बाहर, ठीक है। तो ये हो गया mu naught I sine theta upon four pi R square बाहर हो गया, अंदर बचा हमारे पास डीएल, अंदर बचा हमारे पास डीएल। अब यहाँ पे डीएल है क्या चीज, डीएल डीएल अगर हम जोड़ते जाएँ तो फिर मिलेगी क्या, क्योंकि है क्या, वृत्त है, तो इसकी लंबाई अगर हम जोड़ते जाएँ जोड़ते जाएँ जोड़ते जाएँ तो क्या मिलेगी, वृत्त की पूरी परिधि तो मिलेगी या कुछ और मिलेगा, बोलो, ठीक है। तो इंटीग्रेशन, ये हमारी लंबाई थी डीएल, सूक्ष्म लंबाई, इंटीग्रेशन डीएल बराबर कितना हो जाएगा, टू पाई आर, कितना हो जाएगा, टू पाई आर.
ठीक बात, बोलो हाँ या ना? यहां तक बात समझ में आ गई, टू पाई आर, ठीक है। और आर कौन सा, इसकी त्रिज्या, इसकी त्रिज्या है क्या, कैपिटल आर है, तो टू पाई कैपिटल आर। अब यहां पे लिख लेते हैं v इक्वल टू क्या हो जाएगा, mu naught upon four pi I D L sine theta बटे आर स्क्वायर। अब डी एल की जगह हम क्या लिखने वाले हैं, आई साइन थीटा बटे R square into D L की जगह आ जाएगा टू पाई कैपिटल आर। तो पाई से पाई कैंसिल, एक दो से एक दो कैंसिल, आया कितना, B equal to mu naught upon two into I, ठीक है, साइन थीटा बटे आर स्क्वायर इंटू आर। अब यहां पे आपका एक और वेरिएबल बच रहा है क्या, साइन थीटा। अब साइन थीटा का मान कहां से निकलेगा, वापस से आ जाओ, ये कोण थीटा, तो साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण, ठीक है, लंब बटे कर्ण, बात समझ में आ रही है, लंब बटे कर्ण। तो लंब यहां पे आपका है क्या, लंब क्या चीज है, लंब हो गई ये थीटा के ठीक सामने वाली भुजा लंब, और ये हो गई कर्ण, लंब बटे कर्ण, तो यानी कि कैपिटल आर और बटे स्मॉल आर, लंब बटे कर्ण, ठीक है। तो यहां से देखते हैं, ठीक है, साइन थीटा बराबर, चूंकि साइन थीटा बराबर लंब यानी कि capital R by small R, अब थीटा का मान रख दो, ठीक है, थीटा का मान यहां पे हम रखेंगे तो क्या मिल जाएगा हमको, v equal to mu naught upon four pi I capital R by R square into sine theta, यही था ना। अब साइन थीटा का मान रख देंगे तो v इक्वल टू आ जाएगा mu naught upon four pi I R by R square into R by R, ठीक है, आर बाई आर। अब देखो v equal to, sorry sorry यहाँ पे बच्चों टू बचा है, ओनली टू, ओनली टू, ठीक है, only two mu naught upon two into I capital R square by small R cube, capital R square by small R cube, ठीक है। अब फिगर से ये चीज हमारे पास क्या था, ये चीज एक्स थी, ये स्मॉल आर था, ये कैपिटल आर था, ठीक है। अगर हम स्मॉल आर का मान इन दोनों पदों में निकालें तो स्मॉल आर बराबर क्या हो जाएगा, under root capital R square plus X square, capital R square plus X square, कौन सी प्रॉपर्टी से? त्रिभुज के, ठीक है, पाइथागोरस की प्रमेय से। तो यहाँ पे मान रख देते हैं। तो यहाँ पे अगर हम मान रखें तो v equal to क्या हो जाएगा, mu naught upon two into I capital R square बटे इसकी जगह क्या हो जाएगा, under root R square plus X square की पावर थ्री, ठीक है। अब पूरे का पावर थ्री है, अंडर रूट का मतलब होता है एक बटे दो, अंडर रूट का मतलब होता है एक बटे दो, तो ये हो जाएगा हमारे पास v equal to, देखो अभी हम एक बार आपको फिर से समझा देंगे, जिसको भी नहीं समझ में आया होगा पहले ध्यान से देख लो। V equal to mu naught upon two into I R square बटे, यहां पे देखो R square plus X square की पावर, अंडर रूट का मतलब क्या हो जाएगा, अंडर रूट अगर हटाओगे सीधे सीधे पावर एक बटे दो और बाहर तीन है तो थ्री बाई टू हो जाएगा। कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू, ठीक है। ये आपका आ गया किसी वृत्ताकार, ठीक है, किसी वृत्ताकार कुंडली के कारण कुंडली के केंद्र से x दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान। एक बार फिर से समझ लो। देखो हमने आपसे क्या कहा कि मान लिया कैपिटल आर त्रिज्या की, ये कैपिटल आर त्रिज्या की कोई वृत्ताकार कुंडली है, ठीक है, ये हमारी क्या है, वृत्ताकार कुंडली है, जिसके केंद्र से, ये इसका केंद्र ओ है, केंद्र ओ से x दूरी पर, स्मॉल x दूरी पर बिंदु P पर हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करना है। तो इसके लिए हमने क्या किया, कुंडली के ऊपरी भाग से आप कहीं से भी ले लो, कहीं से भी ले लो, यहां से भी, यहां से भी, कहीं से भी ले सकते हो, ठीक है। ऊपरी भाग से हमने एक डीएल लंबाई, सूक्ष्म लंबाई डीएल ले लिया और उस सूक्ष्म लंबाई डीएल के कारण बिंदु P पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है उसका मान हमने बायो-सेवर्ट के नियम के अकॉर्डिंग ज्ञात कर लिया, ये आ गया, ठीक है। अब दूसरा डीएल लंबाई ठीक उसी के नीचे ले लेते हैं, ठीक उसी के नीचे ले लेते हैं, इसके कारण भी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करते हैं और तो उसका भी इतना ही आया, लेकिन इसको भी बिंदु P पर क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटकों में अगर हम वियोजित कर लें तो इस तरीके से हमारे पास आता है। इसका एक घटक इधर ऊर्ध्वाधर वाला, ठीक है, क्या डीबी कॉस थीटा, और ये क्षैतिज वाला डीबी साइन थीटा इधर ऊर्ध्वाधर वाला डीबी कॉस, तो ये dB cos theta dB cos theta परिमाण में क्या है, समान है, दिशा में अपोजिट है, एक ऊपर जा रहा है एक नीचे जा रहा है, तो ये दोनों कैंसिल कर देंगे, हमारे पास केवल बचेगा रिजल्टेंट में डीबी साइन थीटा, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई, बचा सिर्फ डीबी। अब डीबी साइन थीटा ये होगा। अब तो ये हो गया कुंडली के सूक्ष्म अवयव डीएल के कारण, लेकिन हमें चाहिए पूरी कुंडली के कारण, तो संपूर्ण कुंडली के कारण, संपूर्ण कुंडली के कारण बिंदु P पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान होगा V equal to क्या करेंगे, उसका सीधे सीधे हम इंटीग्रेशन कर लेंगे। तो ये हमने कर लिया इंटीग्रेशन, जो चीजें कांस्टेंट थी वो चीजें हमने कर ली बाहर। Mu naught upon four pi ये पूरा का पूरा कांस्टेंट बाहर हो गया, बहने वाली धारा कांस्टेंट बाहर हो गई, साइन थीटा कांस्टेंट बाहर हो गया, आर स्क्वायर कांस्टेंट बाहर हो गया, वेरिएबल कौन है, केवल डीएल है, तो डीएल को कर लिया हमने अंदर। अब यहाँ पे आप देखो ये डीएल डीएल लंबाई अगर आप जोड़ते जाओगे तो सीधे सीधे आपको मिलेगी क्या, वृत्त की परिधि तो मिलेगी, और वृत्त की परिधि होती की टू पाई और गुणे वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या है कितनी, कैपिटल आर थी, तो इंटीग्रेशन डीएल बराबर कितना हो जाएगा, टू पाई कैपिटल आर। तो यहाँ पे रख लिया गया two pi capital R, pi से पाई कैंसिल, दो से दो कैंसिल, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे सारी चीजें कर ली गई व्यवस्थित, ठीक है। अब साइन थीटा का मान रख लिया गया, साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण, वहां पे हमने फिगर में आपको दिखाया था, ये आपका आर था, ये आपका एक्स था, ये आपका स्मॉल था, ये थीटा था। तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, लंब, लंब कौन आर, कर्ण कौन स्मॉल आर, तो ये आ गया। अब यही मान उठा के क्या साइन थीटा का यहाँ पे रख लिया गया, देखो ये चीज निकल के आया था, ठीक है, यही चीज था ना, हम्म, mu naught upon two I sine theta बटे आर स्क्वायर, तो mu naught upon two I, I sine theta बटे स्मॉल आर स्क्वायर इंटू एक आर और, एक आर और कहाँ से आया भाई, हाँ एक आर यहाँ पे, ठीक है, आई साइन थीटा बटे आर स्क्वायर इंटू आर, तो वही चीज है, I sine, I sine theta into R बटे आर स्क्वायर, ठीक है। अब फिर साइन थीटा का हमने मान रख लिया capital R by small R, तो यहाँ आर स्क्वायर था, एक आर और आ गया तो आर क्यूब हो गया, यहाँ एक कैपिटल आर पहले से था, एक कैपिटल आर और आ गया तो कैपिटल आर स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब हमने क्या किया, स्मॉल आर का मान कैपिटल आर के पदों में निकाल लिया, यहां से देखो ये कर्ण है तो कर्ण बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, तो इसको उधर भेज दिया, ठीक है, यानी कि आर स्क्वायर बराबर capital R square plus X square, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, अंडर रूट, इसका मतलब अंडर रूट का मतलब होता है R square plus X square की पावर एक बटे दो, अंडर रूट का मतलब होता है, तो पावर एक बटे दो और बाहर पावर कितनी थी, पहले से तीन था, तो एक बटे दो गुणे तीन कितना हो जाएगा, तीन बटे दो, तो पावर कितनी आ गई, तीन बटे दो आ गई। यही क्या हो गई, वृत्ताकार कुंडली के कारण कुंडली के केंद्र से एक्स दूरी पर, कहां पे, एक्स दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान है, ठीक है, जहां पे कैपिटल आर वृत्त की त्रिज्या है। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट चीजें देख लीजिए, फिर इसके बाद इसके कुछ केसेस की हम बात कर लेते हैं, ठीक है, फिर इसके बाद इसके कुछ केसेस की बात कर लेते हैं।
देखिए आप सभी लोगों के स्क्रीन पर, ठीक है, डाउटनट का बच्चों एक नंबर शो हो रहा होगा, ठीक है, ये देखिए डाउटनट का एक नंबर शो हो रहा होगा eight four double zero four double zero four double zero. इस डाउटनट के नंबर को सभी लोग अपने अपने फ़ोन में सेव कर लीजिए। जब आप सभी लोग इस नंबर को अपने अपने फ़ोन में सेव करेंगे तो इसका फ़ायदा यह है कि अगर आप घर पर बैठकर मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री या बायो जैसे किसी भी सब्जेक्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं और इसमें आपको कहीं पे भी कोई डाउट या कोई समस्या आती है तो उसका आप सीधे सीधे फोटो खींचिए। फोटो खींचने के बाद उसको अच्छे से क्रॉप करिए। क्रॉप करने के बाद इस दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर दीजिए। जैसे ही आप इस दिए गए व्हाट्सएप पर सेंड करेंगे तो विद इन टेन सेकेंड आपको उसका वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा। और जब आपको वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा तो उस वीडियो सोल्यूशन के द्वारा आप अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। और ये सुविधा क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक के बच्चों के लिए है। साथ साथ आईआईटी, जेईई मेन और एडवांस, साथ में नीट की प्रिपरेशन कर रहे बच्चों के लिए भी है। CBSE board, Bihar board, state board, सभी बोर्ड के लिए, सभी स्टेट बोर्ड के लिए ये सुविधा अवेलेबल है। तो जो बच्चे डाउनलोड नहीं किए हैं फटाफट डाउनलोड कर लीजिए और इसका लाभ उठाइए। चलिए आते हैं वापस से अपने टॉपिक पर, इसके कुछ केसेस की बात करते हैं। अब यहां पे देखिए कुछ केसेस, ठीक है। अब केसेस ये है, केवल एक ही केस है। यदि हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान, यानी कि यदि x बराबर जीरो, यदि कैपिटल X बराबर जीरो, कैपिटल X बराबर जीरो का मतलब क्या है, यहां पे आ जाओ, x का मान जीरो यानी ये बिंदु P O पर आ जाएगा। कैपिटल X का मान जब जीरो होगा तो जो बिंदु P है ये कहां चला जाएगा, O पे, और वो है क्या चीज, कुंडली का केंद्र है। तो देखते हैं, इसका मतलब यह है कि कुंडली के केंद्र पर, कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र, तो कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र कितना हो जाएगा, B इक्वल टू, जहां जहां x है उसकी जगह जीरो रख दो, ये केवल एक जगह x है, तो mu naught upon two into I capital R square बटे इसकी जगह जीरो रख दोगे तो कितना बचेगा, केवल आर स्क्वायर प्लस जीरो की पावर थ्री बाई टू, ठीक है। अब यहां पे देखो V equal to mu naught upon two into I R square बटे ये जीरो है तो यहां पे आर स्क्वायर है और बाहर कितना है three by two into three by two, तो इस दो से ये दो कैंसिल हो गया, नीचे कितना आया तो v equal to कितना आ गया mu naught upon two into I R square बटे नीचे आपका आ गया आर क्यूब, तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल, नीचे आपका बचा केवल एक आर, तो यहां से क्या मिल जाएगा हमको, यहां से मिल जाएगा b equal to mu naught upon two into ऊपर बचा कैप स्मॉल आई, नीचे बचा कैपिटल आर। तो किसी भी वृत्ताकार कुंडली के कारण उसके केंद्र पर जो चुंबकीय क्षेत्र का फार्मूला होता है वो यही होता है mu naught I, mu naught I upon two R. ये कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला है, ठीक है। अब आप सभी लोग कमेंट करके बताइए कि सारी चीजें प्रॉपर ढंग से समझ में आ गई, ठीक है। अब इसके बाद जो आपका इसमें बच रहा है एम्पियर का परिपथीय नियम और उसके अनुप्रयोग, जो धारावाही परिनलिका के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र का जो क्वेश्चन ज्यादातर पूछा जाता है वो ज्यादातर एम्पियर के परिपथीय नियम के अनुप्रयोग में पूछा जाता है, ठीक है। तो अब हम आपको करवाने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में एम्पियर का परिपथीय नियम और उसके अनुप्रयोग एक साथ, ठीक है। बात समझ में आई? क्योंकि अगर उसका एम्पियर का परिपथीय नियम अगर आज हम करवाएंगे तो फिर अनुप्रयोग रह जाएगा, तो इसीलिए दोनों को एक साथ कराएंगे जिससे समस्या ना हो, ठीक है। नहीं तो फिर से हमें वो चीजें रिवाइज करनी पड़ेंगी। ठीक बात, यहां तक चीजें क्लियर हैं बिल्कुल? अगर यहां तक चीजें क्लियर हैं तो कल के वीडियो में हमने एक चीज आपसे पूछा था, ठीक है, आप लोगों से मैंने एक चीज पूछा था कि जो इंपॉर्टेंट Derivation है, इंपॉर्टेंट Derivation है, इसको हमने कितना, कितने क्वेश्चन इसमें सेलेक्ट किए हैं पूरे बुक से 1 से 14 तक, कितने हैं? 40 क्वेश्चन, 40 या 33 क्वेश्चन है, 33 क्वेश्चन है, ठीक है, इतने क्वेश्चन है। हमने कहा कि अगर आप लोग चाहते हैं तो इस 33 को भी हम फिल्टर करके, यानी कि इसमें से भी जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको अलग कर दे रहे हैं और जो थोड़े कम इंपॉर्टेंट है उसको अलग कर दे रहे हैं, इसको टोटल कर दे रहे हैं 20, ठीक है। तो इसको हम टोटल 20 भी कर सकते हैं। तो अगर आप लोग चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताना, और ये 20 क्वेश्चन का पीडीएफ बना के हम आपको जो है टेलीग्राम पर अवेलेबल करा देंगे और उसको थोड़ा सा डिस्कस भी कर देंगे। ये 20 क्वेश्चन तो आपको हर हाल में ही तैयार करने हैं, ठीक है, हर हाल में ये 20 क्वेश्चन आपको तैयार रखने हैं। बात समझ में आई? तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। ओके बच्चों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you.